नमस्ते दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टापिक है Terms of Addition, Subtraction, Multiplication and Divisant याने की Addition, Subtraction, Multiplication और Divisant के Parts के Name तो चलिए सबसे पहले हम Addition के Terms जाँ देए तो Addition के Terms मुझाने के लिए मैंने यहाँ एक एक एक्जामपल यह है 68 प्लस 21 जिन दो नमबर को हम प्लस करते हैं, उन्हें हम Addent कहते हैं और उन दोनों को प्लस करकर जो Answer आता है उसे हम Sum कहते हैं तो चलिए अब मैं आपको बताती हूं Terms of Subtraction Subtraction के Terms के लिए हमारे एक्जामपल है 57-34 अब जिस नमबर में से हम Minus करते हैं, उसे हम कहते हैं Minus और जिस नमबर को Minus करते हैं, उसे Subtract है और इन दोनों नमबर को Minus करके जो Answer बचा, उसे हम Difference कहते हैं चलिए, अब हम समझते हैं Terms of Multiplication अब Terms of Multiplication के लिए मैंने एक्जामपल लिया है 43-2 का 2-306, 24-886 अब जिस नमबर को हम Multiply करते हैं, उसे Multiplicant बोलते हैं और जिस नमबर से Multiply करते हैं, उसे Multiplyable बोलते हैं और इन दोनों नमबर को Multiply करते हैं, जो Answer आता है, उसे हम Product बोलते हैं तो चलिए, अब हम समझते हैं Terms of Division अब Division के लिए मैंने एक्जामपल लिया है 14 divided by 4 जिससे हम Divide करते हैं Divisor, जिसमें हम Divide करते हैं Divident जितनी बार गया Caution और जो Minus करके बचया, उसे हम कहते हैं Remender तो ये थे Thumbs up, Addition, Subtraction, Manjit Negation and Divisor I hope आपको ये Knowledgeable Video पुझे आई होगी तो इसे जादर से जादर शेयर कीचेगा जिससे ये Knowledge सबके पास पॉर्ट सरहां अगर आप एंटी बच्चिस चलिए तो इसको पीडियों देखने हैं कोई पुझे सक्षिंहे जरूर पताएगा हैं तो आपको ये वेडियों